ऑलराइट, सो जैसे वादा किया गया था बिल्कुल वैसे ही कल यानी कि 25 तारीख को ट्रेलर रिलीज हो जाता है mission raniganj इस फिल्म का। और ट्रेलर देख के बहुत ही ज्यादा तगड़ी वाली वाइब आ रही कि ये वाली फिल्म भी बहुत बड़ी हिट साबित होने वाली है। पता है मुझे ऐसे रियल इंसिडेंसेस पे आधार पर जो फिल्में बनाई जाती है ना वो मुझे बहुत पसंद आती है, स्पेशली जब पूरी जनता को पता है कि फिल्म का क्लाइमैक्स क्या होने वाला है, फिल्म कहाँ से शुरू होने वाली है। बट you know what, कई बार ना मंजिल से इंपॉर्टेंट होता है उस चीज़ का सफ़र, और इसीलिए वो जो सफ़र होगा, ये जो पूरे रेस्क्यू मिशन का सफ़र होगा, ये देखने में बहुत मजा आएगा। डायरेक्टर का विजन हमें यहाँ पर देखने में मजा आएगा, क्योंकि टीनू देसाई इस फिल्म के डायरेक्टर है जिन्होंने इसके पहले Akshay Kumar के साथ ही रुस्तम जैसे फिल्म बनाई थी, जो भी काफी मुझे लगता है बहुत ही आउटस्टैंडिंग फिल्म थी। करीब 40 से 50 करोड़ तक की बनी हुई ये फिल्म, इसने बिजनेस किया था 250 करोड़ तक का। हाँ जी, तो कहीं ना कहीं पे मुझे लगता है कि हम बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशंस रख सकते हैं इस फिल्म से एज अ डायरेक्टर के तौर पर, क्योंकि उनका विजन हमें क्लियरली दिखाई दे रहा है। पता है कास्टिंग के ऊपर अगर हम रोशनी डालना चाहें तो हमें पता चलेगा कि Akshay Kumar, परिणीति चोपड़ा ये तो है ही, पर इनके अलावा साइड कैरेक्टर्स में भी अगर हम बात करें तो कुमुद मिश्रा, पवन मल्होत्रा, रवि किशन, दिव्येंदु भट्टाचार्य जैसे बहुत सारे तगड़े एक्टर्स हैं। तो एक चीज तो साफ साफ है कि सारी चीजें बहुत ही ऑन पॉइंट लैंड होने वाली है। अगर हम डिटेलिंग की बात करें तो इस फिल्म का रिसर्च भी काफी तगड़ा रहेगा, ऐसा सुनने में तो आया है, अभी तक तो हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर हम बात करें इस फिल्म के प्लॉट के बारे में तो लेट मी टेल यू, 1989 में वेस्ट बंगाल में रानीगंज नाम की एक जगह है जहां पर ये पूरी घटना घटी हुई थी। कुछ कोल माइनर्स थे जो uh, कुछ इंसिडेंट्स की वजह से नीचे अटक जाते हैं और करीब 350 फीट नीचे, जमीन से नीचे, और ये एक ऐसा रेस्क्यू मिशन था जो भारत में पहली बार किया गया था और जिसकी शुरुआत मुझे लगता है उसके बाद जितने भी कोल माइनर्स की घटनाएं घटी है हर बार यही वाला पैंतरा इस्तेमाल करके उसके बाद इनफैक्ट आज तक भी सिर्फ यही वाली एक you know rescue mission की तकनीक अपनाई जा रही है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है लेट श्री जसवंत सिंह गिल साहब जो है, जिनको capsule gill भी कहा जाता है, उनकी वजह से, ऑल थैंक्स टू हिम, क्योंकि उनकी वजह से करीब पैंसठ माइनर्स की जान बचाई गई थी। और uh, मुझे लगता है कि ये बहुत ही बड़ी बात है। और ऐसी मैं हमेशा से इस विचारधारा की रही हूँ कि हमारे भारत में ही अगर सारे डायरेक्टर्स ने अगर मन पे लिया ना, ध्यान पे लिया, तो आपको इतनी सारी बायोपिक्स मिलेगी, क्योंकि इतने सारे ग्राउंडेड रियल हीरोज हैं जिनके ज़िंदगी के ऊपर हम लोग डेफिनेटली फिल्में बना सकते हैं और हम सभी को मोटिवेट कर सकते हैं। क्योंकि ये वाली जो फिल्म रहेगी ना, ट्रस्ट मी, ये बहुत ही आउटस्टैंडिंग निकल के आने वाली है। क्योंकि अगर हम बात करें पूरे ट्रेलर की तो कहीं पर भी जो डायरेक्टर है उनका जो सब्जेक्ट है ना वो हिला हुआ हमें दिखाई नहीं देता है। लिटरली ट्रेलर शुरू होता है, ट्रेलर एंड होता है सिर्फ और सिर्फ इस पूरे रेस्क्यू मिशन के इर्द गिर्द, और वो देख के बड़ा मजा आ गया। हाँ, एक गाना रिलीज हो चुका है ऑलरेडी इस फिल्म का,
ਚਾਂਦਣੀ ਨੇ ਪੁੰਨਿਆ ਤੇ ਜਲਸਾ ਲਗਾਇਆ, ਸੱਦਾ ਝੀਲ ਨੂੰ ਵੀ ਆਇਆ ਚੰਨ।
पर मुझे लगता है तब भी ज़्यादा कुछ, मैं सिर्फ होप कर रही हूँ कि ज़्यादा कुछ सिर्फ क्रिएटिव लिबर्टी के नाम पे you know biopics में ये अक्सर देखा जाता है कि क्रिएटिव लिबर्टीज के नाम पे सिर्फ और सिर्फ लव रोमांटिक एंगल्स के ऊपर बहुत ज़्यादा you know focus किया जाता है। बट यहाँ पे ऐसा नहीं, क्योंकि ट्रेलर में, पूरे ट्रेलर में परिणीति चोपड़ा का सिर्फ पॉइंट नॉट वन सेकेंड का एक डायलॉग है।
वो मेरे पति बाद में हैं, पहले एक माइनर है।
And I really felt nice after looking that. अगर हम बात करें इस फिल्म के बीजीएम के बारे में तो काफ़ी सटीक वाला बीजीएम हमें सुनाई देता है इस पूरे ट्रेलर में, क्योंकि जहाँ जहाँ पर you know ऐसी टेंस वाली सिचुएशंस होने वाली है वहाँ वहाँ पे ये वाला बीजीएम जो हमें सुनाई दे रहा है वो काफ़ी काफ़ी हद तक असरदार रहेगा। हाँ, मैं उन लोगों के लिए बताना चाहती हूँ, आप लोगों के लिए ये फिल्म नहीं है जिनको सिर्फ मिर्च मसाला चाहिए या फिर जिनको सिर्फ एंटरटेनमेंट चाहिए। ये film pure and pure content साबित होने वाली है and I am super duper excited for this film. Akshay Kumar के बारे में मैं बात करना चाहती हूँ क्योंकि पिछले बहुत सारे फिल्मों से उनका कुछ खास समय चल नहीं रहा है, क्योंकि मुझे लगता है कि एक साल में बहुत सारी ढेर सारी फिल्में करने के बाद उन्होंने खुद की वैल्यू कम कर दी व्यूअर्स के सामने। तो कहीं ना कहीं पे अब जाके मुझे जब जब वो एक पाजी या सरदार के रूप में दिखाई दिए ना, आप इसके पहले का इतिहास देख लो, Akshay Kumar की जितनी भी फिल्मों में वो सरदार जी बने ना, वो सारी फिल्में हिट हुई है और ट्रस्ट मी ये वाली फिल्म भी हिट होने वाली है, क्योंकि एज अ सरदार के तौर पर वो काफ़ी कन्विंसिंग लग रहा है। अगर पूरे फिल्म की एक टोन या सिनेमाटोग्राफी की अगर हम बात करें तो वीएफएक्स में थोड़ा हाँ वो लगा मुझे भी, आप लोगों को भी लगा, मुझे पता है कि वीएफएक्स इतने कुछ खास नहीं है, स्पेशली वो पानी वाला सीन। बट ट्रस्ट मी जब हम इसको बड़े पर्दे पे देखेंगे ना तो यहाँ पर ये 19-20 चीज़ें जो होने वाली, जो हम सभी को ऑलरेडी पता है, उसको हम लोग डेफिनेटली नज़रअंदाज करने वाले, क्योंकि आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंसेस सभी की तरफ से आने वाले इस फिल्म में। तो yes, I am super duper excited for this film. Mission Raniganj आ रही है 6 oct को। जी हाँ, इस दिन एक और बहुत ही वाहियात सी फिल्म भी आ रही है, थैंक यू फॉर कमिंग नाम की, जिसका नाम ही बहुत वाहियात है, जिसके लिए मैं बिल्कुल भी एक्साइटेड नहीं हूँ। पर ट्रस्ट मी, इस थैंक यू फॉर कमिंग देखने वाला क्राउड जो है वो डेफिनेटली mission raniganj को नहीं जाने वाला है, और जो mission raniganj देखने वाला क्राउड है वो definitely thank you for coming के लिए जाने भी नहीं वाला है। तो बिल्कुल भी एक दूसरे के लिए क्लैश नहीं साबित होगी ये दोनों फिल्में। ओवर एंड ऑल मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा ये ट्रेलर। आप लोगों की क्या राय आप मुझे बता सकते हैं कॉमेंट सेक्शन में। बाकी Akshay Kumar का ये लुक आपको कैसा लगा वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक पीस आउट।